नमस्कार दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों, आज हम आप सभी को जो महत्वपूर्ण घटना के बारे में, जो बड़ी चमतकार के बारे में बात करने वाले हैं कि दोस्तों सुनकर आप अपने कानों पर यकीन नहीं करेंगे जी हाँ दोस्तों, याउं कहें कि यह देवी का शुभ पैर आपके घर आ चुकी है जो कि दोस्तों, अब आपके जीवन में, आपके घर परिवार में ऐसी खुश खबरी, ऐसी चमतकार होंगे कि दोस्तों पूरा गली मोहला देखकर हैरान रह जाएंगे वह सोचेंगे कि इसने क्या ऐसे तरक्की हासिल किया, क्या ऐसे काम्याबी इसके हाथों लग गए जो कि यह रातों रात माला माल हो गए जी हाँ दोस्तों और दोस्तों, यह सबका कारण है, यह एक दिव्य शक्ति का होगा जी हाँ दोस्तों यह दिव्य शक्ती का शुब पैर आपके घर कुछ दिनों से पड़े हैं और दोस्तों यह अब जो चमतकार करेंगे वह दोस्तों आप हैरान रह जाएंगे देख कर जी हाँ दोस्तों आपको वह काम्याबी वह सपना एक-एक करके पूरा होगा जो दोस्तों आपका पिछले समय में वह सपना रह गया था आपका वह उम्मीद अब जाग उठेगी जो दोस्तों वह कम होने का कोई उम्मीद नहीं था लेकिन दोस्तों आपने कुछ दिनों में ऐसी गलती कर दी है ऐसी अशुब प्रस्तुती में आप कार्य कर दिये हैं कि दोस्तों आपको दो बड़ी नुकसान भी होगा और हो सकता है कि दोस्तों यह नुकसान से यह देवी आपको आपके घर को छोड़ कर भी जा सकती है जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों वह कौन सी गलत कारिय किये हैं कौन से अशुब कारिय आपके हाथों से हो गए हैं जो दोस्तों ये देवी आपके घर छोड़ कर जा सकती है तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना नहीं तो दोस्तों ये शक्ति जो आपके घर आए हैं ये शक्ति आपको छोड़ कर भी जा सकती है और दोस्तों ये शक्ती एक बार आपका घर छोड़ कर चला गया तो दोस्तों आपका वह दिन आ जाएगा वह समय आ जाएगा जो कि दोस्तों आपको वह समय कहीं का नहीं रखेगा आपको जलने वाले दुश्मन इतने काम्याब हो जाएंगे कि दोस्तों आपको जीना मुश्किल कर देगा जी हाँ दोस्तों अपने पिछले समय में बहुत ही भक्ती भाव की है भगवान के प्रति बहुत ही पूजा पाठ की है इनी के कारण दोस्तों यह शक्ती दोबारा आपका घर आया है आपका किस्मत बदलने आपका भाग्य चमकाने तो दोस्तों ध्यान रहे जो हम आज महत्वपूर्ण घटना के बारे में बात करेंगे जो राज के बारे में बात करेंगे कि दोस्तों ये घटना ये हराज आप किसी के कानो कान खबर मत होने देना और दोस्तों, बिल्कुल शान्त होकर और अकेले में ही देखना, तभी दोस्तों, आपको वह काम्याबी, वह चमतकार आपको मिल पाएगा। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि पिछले कुछ समय में आपको ऐसे बड़े संकेत भी ये देवी दिये हैं। आपको ऐसे ऐसे कार्य में, ऐसे ऐसे हर मोड में परिस्थित में आपको संकेत दिये हैं। जब आपको भयंकर नुकसान हो सकता था, यहां तक कि आपकी जान भी जा सकती थी, लेकिन आपको बाल-बाल किसी ने बचाया, जी हां दोस्तों, तो वह कौन है? कौन सी वो देवी है, जिन्होंने आपके साथ रहकर हर वक्त आपकी रक्षा की है, आपको बचाया है, और अब ऐसा क्या हो गया, कि वह आपसे नाराज होने वाली है? आज के इस वीडियो में हम आपको इन सब विशयों पर संपूर्ण घ्यान प्रदान करें। दोस्तों, वीडियो बहुत ही बहुमूल्य है, इस वीडियो में आपके जीवन से जुड़ी हर एक समस्या का समाधान मिल सकता है, यदि आप इस वीडियो में बताई गई बातों को अच्छी तरह से समझेंगे, और समझने के बाद इन बातों को अपने जीवन में भी लाग आपको बचाया है, आपको भयंकर से भयंकर पीड़ा से भी मुक्त कराने का कार्य किया है, जी हाँ, दोस्तों, कई बार आपको स्वेंग को भी ऐसा महसूस हुआ है कि आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता था, लेकिन किसी कारणवश वह कम हुआ और आपको थोड़ी सी करते हैं, या उन कहें कि कोई आपको बताता नहीं है और उन्हीं लगातार होने वाली गलतियों की कीमत चुका रहे हैं, लगातार परेशान रह रहे हैं, आपके द्वारा किये गए कर्मों का भी सही फल उचित परिणाम आपको प्राप्त नहीं हो रहा है, मन वांचित सफल प्रिफ है, मिल रही हैं, क्यों लोग आपको समझ नहीं पा रहे हैं, जिनके साथ आप अच्छा करते हैं, उनके साथ भी आपकी बुराईयां क्यों हो जाती हैं, आखिर आपने ऐसा क्या कर दिया, या आपके साथ क्या ऐसा गलत है, कि आपके कष्ट, आपकी परेशानियां, या यूँ कहें कि आपके दुखों के दिन समाप्त ही नहीं हो रहे हैं। दोस्त, हम एक-एक करके आपके जीवन की हर एक बात को विस्तार से समझाने का प्रयास करेंगे। आप ध्यान से वीडियो को देखें। समझे कि आपके जीवन में क्या गलत है दोस्तों, प्रयास तो आपको ही करनी होंगे और प्रयास करने के लिए आप कुछ सही घ्यान होना बहुत आवश्यक है। बहुत कम ही लोग ऐसे हैं। इस संसार में जो किसी को सही घ्यान देते हैं, लोग अपने मन के मताबिक जानकारी को तोड़ मरोड कर दूसरों को देते हैं और बदले में उनसे पैसे ही अंड़ते हैं, तो जब आपको सही घ्यान कहीं से प्राप्त हो, तो उसे अवश्य ले लेना चाहिए, क्योंकि हम आपको वीडियो में देने जा रहे हैं, पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा, ऐसा इसलिए हम कह रहे हैं, क्योंकि लोग इस तरह की बातों को बताने के लिए बदले में पैसे की मांग करते हैं, या दोस्तों, लोगों ने इस तरह के व्यापा चला रखे हैं, कि लोग दूसरों को राह को पहुंचाते हैं, लेकिन बदले में उनसे मोटी मोटी रकम भी मांग लेते हैं, या ले लेते हैं, और लोग उन्हें देते भी हैं, बदले में उन्हें समाधान तो प्राप्त होते ही हैं, लेकिन हम आपको इतनी महतवपूर्ण जानकारियां मुft में देने का कार्य कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों, हमें आप से किसी भी प्रकार का लालच नहीं है हमें बस इतना चाहिए कि मा काली हमारी भक्ती से प्रसंन रहें और दूसरों के हित में हमारे द्वारा किये गए प्रयास सफल रहे बस यही हमारे जीवन का और हमारी मेहनत का उद्देश्य यदि आपके जीवन में एक परसेंट भी बदलावाता है आपको लाभ प्राप्त होता है तो हम समझेंगे कि हमारी मां काली के लिए भक्ती सफल रही हमारे फोन का घड़ा भर गया और हमारा जीवन भी सफल रहा तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं लेकिन वीडियो शुरुआत करने से पहले आपसे एक निवेदन है कि कॉमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जैमा काली लिखना ना भूलें दोस्तों माता को अपने जीवन में शामिल कर ले अपने जीवन के हर एक महत्वपूर्ण कार्य को करने से पहले माता को याद करें और अपने महत्वपूर्ण कार्य को माता को समर्पित करें जी हाँ दोस्तों इस भाव के साथ अपने जीवन की शुरुआत करेंगे या अपने दिन की शुरुआत तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में बदलाव आने शुरू हो जाएंगे क्योंकि दोस्तों ऐसा हो ही नहीं सकता कि जो इनसान मां को याद करें और मैं उसकी मदद करने के लिए उसके जीवन को सुन्दर और सुगम बनाने के लिए आगे बढ़कर ना आए जी हाँ दोस्तों तो इसी लिए हम अपने हर वीडियो में आपसे ये बात कहते हैं कि माता को याद करके जय मा काली अवश्य लिखें माता आपका उधार और कल्यान करेंगे जी हाँ दोस्तों इसी के साथ साथ आपसे एक छोटा सा निवेदन और है वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी से एक महत्वपूर्ण बात करना चाहते हैं कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं बहुत चानबिन करने की बात आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे-च्छे जानकारियां लेकर आते हैं जो कि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है और दोस्तों इन सभी के लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं बस हम इतना चाहते कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं जिनमें आपको एक रुप्या भी नहीं लगेगा बस इतना हमारा आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना है, निवेधन है तो हमारा भावना को जरूर समझिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इस से हमारा चैनल परिवार बड़ा होता है और हमारा मनोबल भी पढ़ता है दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपके जीवन की स्थिति कुछ इस प्रकार की है कि कोई कहता है कि आपकी ग्रह स्थिति अच्छी है हुई नहीं रहे है आप जो सोच रहे हैं वह आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा तो ग्रह स्थिति अच्छी होने के बाद भी आपको लाब प्राप्त नहीं होते हैं उल्टा होता यह है कि जब लोग कहते हैं कि आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है इसकी वजह होने उल्टा लगता है और आपके जीवन में बुरा होने लगता है कुछ परिशानियां आपके आगे आने लगती हैं तो आप विचार करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके साथ कुछ अनर्थ हो रहा है, कुछ गलत हो रहा है, या फिर रेस्टी जो बता रहे हैं, वह गलत कह रहे हैं। तो हम आपको बताएं दोस्त, उसके ऐसा कुछ भी नहीं है। ग्रह स्थिती जो आपको बताते हैं, लोग गलत नहीं बताते, लेकिन उसे अच्छी ग्रह स्थिति का यह ग्रहों की सुन्दर चाल का आपको सही लाब प्राप्त नहीं हो पाता है इसका कारण क्या है? दोस्तों, ग्रहों की जो स्थिति होती है, वह एक विशेश उर्जा का निर्मान करती है हर ग्रह की अपनी एक उर्जा होती है, अपना एक स्वभाव होता है जब कोई अच्छा ग्रह है, आपके पक्ष में होता है, मजबूत होता है तो वह आपको लाब देने की कोशिश करता है लेकिन आपके यास पास यदि नकारात्मक उर्जा का वातावरन रहेगा तो वह लाब आपको प्राप्त नहीं होगा आपके दुख तकलीफ कम नहीं होंगे और यदि आपके आपके आस पास नकारात्मक उर्जा का वातावरन जीवन भर बना रहेगा तब ही आप लाब प्राप्त नहीं कर पाएंगे मन चाहा जीवन जी नहीं पाएंगे यहां तक की किसी भी देवी देता की कृपा तक आपको प्राप्त नहीं हो पाएगी आपने सुना होगा कि लोग अक्सर ये कहते हैं कि हमने तो जीवन भर भगवान भोले नात को जल अर्पित किया है जीवन भर हनुमान 40 का पाठ किया है लेकिन दुख तकलीफ कभी कम ही नहीं हुए है तो दोस्त इसी विशय में आज के इस वीडियो में आपको बहुत गहरी और बहुत मूल भूत बात पता चलने वाली है हम आपको एक ऐसी विशेश बात बताएंगे जिसको जानने के बाद हम गारंटी देते हैं कि आपका जीवन बदलना शुरू हो जाएगा कई लोगों के जीवन में बहुत बड़े बड़े बदलाव आए हैं दोस्तों ईश्वर की रोखी, कृपा ग्रहों की बदली हुई चाल सब कुछ उनके पक्ष में होने लगा और उनकी मेहनत का उन्हें सही फल प्राप्त होने लगा कर आत्मक है कि आसपास की तब आप कोई उपाय भी करें तो आपको उपाय का सही फल प्राप्त होगा नहीं जी हां दोस्तों जैसे कि कर्ज निवारन का कोई उपाय आपने कर लिया अब कर्ज निवारन का उपाय करते ही उर्जा उत्पन्न होती है जैसे आपने भगवान भोलेनात का बढ़केश्वर महादेव का कर्ज निवारन उपाय किया तो उससे बटुकेश्वर महादेव की सकारात्मक उर्जा आपके पास आएगी आपके जीवन को बदलने की कोशिश करेगी वह शुद्ध सकारात्मक उर्जा है आपके आसपास नकारात्मक उर्जा का वातावरण है पूर जा भी आपको संपूर्ण लाब प्रदान नहीं कर पाएगी अब आप ऐसे में सोचेंगे कि उपाए बेकार है उपाए का कोई लाब नहीं है जीवन में कोई बदलाव तो आया नहीं इसका मतलब है जिसने उपाए बताया उसने जूट बोला या फिर जो उपाए है वही बेकार है लेकिन दोस्तों ना तो उपाए बताने वाला जूट बोल रहा है और ना ही उपाए खराब है दोनों ही अच्छे हैं क्योंकि इन उपाएँ से दूसरों को लाब हुए है तो आपको क्यों नहीं हो रहे तो फिर सोचने वाली बात ये है कि कमी कहां है अब कमी ये है कि आपको अपने आसपास के उर्जा के नकारात्मक वातावरन को बदलना है और यह कार्य किसका है कैसे बदलेंगे आप बाहरी पूजा पाठ करेंगे किसी भी देवी देवता की कोई अन्य प्रकार के कर्मकांड करेंगे तो आपके जीवन में बदलाव नहीं आएंगे तो अब आपके जीवन में बदलाव लाने के लिए कौन जिम्मेदार है आप कहां जाएं किसका सहारा है दोस्तों हम आपको बताएं कि मैं आपको एक ही काम करना है और वह काम क्या है अब आप ध्यान से सुनिए दोस्तों आपके परिवार की संपूर्ण परिवार की रक्षा का जिम्मा किसके पास है आप समझिए आपके संपूर्ण परिवार की रक्षा का जिम्मा आपके पूर के पूरवजों के पास यानि आपके पितरों के पास है, लेकिन आपकी संपूर्ण कुल का पालन पोशन, आपके संपूर्ण कुल का भला बुरा विचार करने का जिम्मा किसके पास है? कुल देवी का जीवन दोस्तों कुल देवी एक ऐसी होती है जिने हमारी बहुत कई पीडियों पहले किसी पूर के पूरवज ने पूछना शुरू किया था फिर वह एक से चला बना और पीडि दर पीडि देवी की लगातार पूजा आराधना शुरू होता है कुल देवी का काम करती है यानि कि आपके संपूर्ण कुल की रक्षा करना आपके कुल का पोशन करना इन देवी का कार्य हो जाता है तो जब तक यह सिलसिला लगातार चलता रहता है सब कुछ ठीक बना रहता है लेकिन कई पीडियां गुजर जाने के बाद लोग धीरे धीरे देवी को भूलना शुरू कर देते हैं और एक समय ऐसा आ जाता है जब लोग यह भी भूल जाते हैं कि उनकी कोई कुल देवी है भी या नहीं है तो फिर होता ये है कि आप बेशक भूल जाएं लेकिन कुछ पीडियों तक, कुछ समय तक माता की छाया आपके उपर बनी रहती है और आपके कुल की रक्षा होती रहती है लेकिन जब लंबे समय तक माता का निरादर होता है पूजा पाट नहीं होती है तो माता आज से रुष्ट होने लगती है और धीरे धीरे आप जब जीवन में आगे बढ़ते हैं तो एक समय वह आता है कि जब माता की छत्र छाया आपके कुल से हट जाती है ऐसे में होता यह है कि नकारात्मक शक्तियां फिर आपको घेरना शुरू कर देती है हमने आपको अपनी एक वीडियो में भी बताया था कि आप अपने जीवन में चाहे कोई कार्य करें या ना करें किसी भी देवी देवता की पूजा करें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये आपका अपना निजी विचार है लेकिन आप दो चीजें अवश्य अपने जीवन में शामिल करें पहला कि अपने पित्र देवता का पूजन अवश्य करें अपने पित्रों को मान सम्मान दें और उनके नाम का एक दीपक दक्षिन दिशा में अवश्य जलाएं दूसरा कि अपनी कुलदेवी को कभी न भूले कुलदेवी को याद करते रहे और उनकी भी पूजा आराधना लगातार करते रहे जी हाँ दोस्तों जो इनसान यह जो कार्य करेगा चाहे ऐसी ही परिस्थिति क्यों न बनी रहे उसे इनसान के जीवन में बुरा हो नहीं सकता हाँ, जीवन में उतार चढ़ाव आ सकते हैं लेकिन उन उतार चढ़ाव की संख्या कम होगी तीवरता ताकत कम होगी और आपकी सहन शक्ती बढ़ जाएगी एक दिन वह आएगा जब आप जीवन की हर एक विशम परिस्थिती से उठकर खड़े हो जाएंगे और अपना मनवांचित जीवन, खुशहाल जीवन जीना शुरू कर देंगे जी हाँ दोस्तों, आप हमारे कहने से एक बार यह कार्य अवश्य करिए जी हाँ दोस्तों, आपको यह नहीं पता कि आप अपने मित्र पूरवजों का पूजन कैसे करना है तो आपको दो कार्य करने हैं, बहुत ही सरल है, आप बस इन्हें अपनी आदत में शामिल कर लीजिए घर की महिलाओं से कहिए कि जब रोटी बनाएं, तो पहली रोटी गाए की और आखरी रोटी कुत्ते की अवश्य बनाएं क्योंकि गाए और कुत्ता दोनों ही पित्रों की सूचना जब भी आप गाए को और कुत्ते को भोजन कराते हैं, समझ गए आपके पुत्र प्राप्त हो जाते हैं और आपको आशीरवाद देते हैं, आपके घर की रक्षा करते हैं जी हाँ, दोस्तों, जिस इंसान के पुत्र प्राप्त होते हैं, खुश होते हैं, आशीरवाद दे रहे होते हैं, उस इंसान के जीवन में विपत्तियां किसी कीमत में आ नहीं सकती और वह जो भी पूजा पाठ करेगा, उसका उसे पूरा फल प्राप्त होगा, क्योंकि पि कुल देवी कुल देवता को याद करते हैं कि नहीं नाम का भी एक दीपक जलाते हैं कि नहीं, तो आपको हम बता दें कि कुल देवी के नाम का दीपक आपके घर की देहरी पर जलाया जाता है। और आपकी रक्षा करेंगे, आपके कुल की रक्षा करेंगी और नकारात्मक उर्जा को वहीं से दूर हटा देंगे, तितर बितर कर देंगे, तो आपको करना ये है कि अपनी कुल देवी या देवता के नाम का एक शाम के समय, जी हाँ दोस्तों, संध्याकाल में अपनी दहली देवता का पता लगा सकते हैं, इसके लिए एक बहुत सुन्दर सा अच्छा सा प्रयोग है। सपने में आपकी कुल देवी देवता खुद आएंगे और आपको कोई ना कोई ऐसा संकेत अवश्य देंगे जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन है आपकी कुल देवी और क शकारात्मक उर्जाएं होती हैं जो जीवन में प्रभाव डालती है। जीवन में परेशानियों का कारण बनती हैं और उन शकारात्मक उर्जा से रक्षा करने के लिए हमें सकारात्मक उर्जाओं का पूर्ण सहयोग चाहिए। तो देवी देवता जब हमारी रक्षा करने के लिए तयार होते हैं तो फिर हमारा जीवन पूर्ण रूप से बदलता रहता है और हमें अच्छा और सुन्दर जीवन प्राप्त होता है तो अब ध्यान से सुनिए कि आपको कैसे पता लगाना है कि आपकी कुलदेवी कौन सी है या दोस्तों यह प्रयोग आपका शुरू ह शुकरवार के दिन से शुकरवार के दिन आपको रात को नौ बजे यह दोस्त और रात्री के समय ही यह प्रयोग करना है नहाधोकर पूजा पाठ करने के बाद आपको एक जल का कलश लेना है और उस जल के कलश के उपर आपको एक नारियल स्थापित करना है और नारियल या फिर चंदन के साथ में लाल सिंदूर का भी प्रयोग आप कर सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब आप उस कलर्स के उपर एक धक्कन रखेंगे और उस धक्कन के उपर आप थोड़ा सा अन रखेंगे। गेहूं रख सकते हैं और उनके उपर आप उस नारियल को स्थापित करेंगे और साथ दिनों का यह प्रयोग रहेगा। हम नादान हैं, हम आपके बारे में भूल चुके हैं लेकिन अब हमारी इछई है कि हम आपका पूजन करें। आपकी पूजा पाठ के द्वारा हम अपने जीवन का उद्धार करना चाहते हैं तो हमें यह अवसर प्रदान करें। यह आपको मनही-मन सोचना है या यूँ कहे कि ऐसी आपको प्रार्थना करती है तो आपको यह प्रार्थना करनी है कि ही कुल देवी और कुल देवता आप सपने के माध्यम से हमारा मार्ग दर्शन करें और आप बताएं कि आप कौन है यदि हमें पता चल जाएगा तो हम आपकी नियमित जीवन भर पूजा पाठ करेंगे और आगे से आपको शिकायत का कोई मौका नहीं देंगे यदोस्तों आपको यह अपने मन में विचार करना है आप कुछ इस से अलग भी विचार कर सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है बस आपको अपनी कुल देवी देवता के बारे में यह हवन करना है कि आप आईए और हमें सपने के माध्यम से कोई संकेत दीजिये कि आप कौन है हम आपकी पूजा आराधना करना चाहते हैं जहां दोस्तों आप साथ दिन तक एक करिए यानि कि शुकरवार से आप इस प्रयोग को करना शुरू करिए और नियमित करना है आपको इस प्रयोग के दौरान अपने खान पान पर भी ध्यान देना है यानि कि शुद्ध सात्विक भोजन लेना है और हो सके तो लहसुन प्याज को भी त्याग देना है दोस्तों, अब आप किसी विशेश साधना को कर रहे हैं और साधना को करने के नियम यही होते हैं कि भोजन सात्विक होना चाहिए ब्रह्मचारी का पूर्ण रुप से पालन होना चाहिए तो साथ दिनों तक आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको जितना हो सके उतना सत्यवरत का पारण करना है जूट नहीं बोलना है चाहे आपका काम बने या बिगडे आपको जूट का साथ नहीं देना है पस आप ऐसा करिए साथ दिन के अंदर अंदर कुल देवी या देवता जो भी है आपके आपको सपने के माध्यम से संकेत देंगे और आपके होने का एहसास कराएंगे और आपके कुल पर आपके परिवार पर उनकी छत्रचाया फिर से स्थापित हो जाएगी जी हाँ दोस्तों देवी देवता हमारा ढोंग हमारा दिखाव नहीं चाहते ये तो हमारे भाव से प् मध्य में रखना है दोस्तों, ना इधर ना उधर, दीपक अपने घर की दहलीज के मध्य में अपनी कुल देवी देवता के नाम से जलाना, अब शुरू कर देना, दोस्त को विश करना ना पता हो, लेकिन आप जल आईए, आप देखेंगे कि आपको कोई ना कोई संकेत स्थान हो, वहाँ पर जाकर उनके दर्शन करके प्रसाद बगैर अवश्य चड़ा आई है, बस आप देखेंगे, आपका जीवन बदल जाएगा, दोस्तों देवी जो आपसे नाराज हो चुकी है, वे फिर से आपके घर में आ जाएंगे, आपके घर की रक्षा करेंगे, य लेकिन फिर के लिए आप फिलहाल दो कारिय कर सकते, हमने आपको बताया कि वह रोटी वाला उपाय आप कर सकते हैं, दूसरा कि आप ही के दीपक अपने घर की दक्षिन दिशा में चला सकते हैं, अब ऐसे में आपको यह ध्यान देना है कि दीपक की बातें की जो लौग वह उत्तर दिशा की ओर होगी और दीपक आपका, घर की दक्षिन दिशा में रखा जाएगा, बस ये दो, दीपक आप रखिये कुल देवी के नाम से और एक मित्रों के नाम से, और आप देखेंगे कि धीरे धीरे नकारात्मक उर्जा में छपने लगेंगे, और आपके घर भी और अच्छे कारियों में खर्च होगा, जी हाँ, दोस्तों, घर के बच्चे भी बड़ों का सम्मान करना शुरू कर देंगे, बात मानेंगे और घर की उन्नती होने लगेगी, ग्रहस्थिती बहुत ही सकारात्मक बनी हुई है, आप अपनी क्षमता और योग्यता से किस मुश्किल कार्य को पूरा करने में सक्षम रहेंगे, मानसिक और आत्मिक सुख शांति का अनुभव रहेगा, किसी संबंधी के यहां समारोह में जाने का निमंतरन मिलेगा, अगर प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त संबंधी कोई विचार चल रहा है, तो उस पर अमल करने का उचित समय है, आपका कोई खास कार्य रुका हुआ है, तो आज किसी के सहयोग से हल होने की संभावना है, बातचीत के माध्यम से कई परेशानियों का हल मिलेगा, संतान से संबंधित कोई खुशखबरी मिलने से मन प्रफुलित रहेगा, और तनाव मुक्त होकर अन्य गत रहेंगे और उसका परिणाम भी उचित ही प्राप्त होगा, दिन की शुरुआत किसी शुब समाचार से होगी, धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय अवश्य व्यतीत करें, इस से सुकून रहेगा, घर में महमानों के आगमन से चहल पहल रहेगी, और नकारात्मक पहलुओं पर विचार अवश्य कर लें, किसी व्यक्तिगत समस्या का समाधान होगा, अगर कोई प्रॉपटी संबंधी मामला फंसा हुआ है, तो आज उसके हाल होने की संभावना है, आध्यात्मिक और धार्मिक गतिविधियों में कुछ समय जरूर व्यती करें, आप खुशी और शान्ती महसूस करेंगे, आप अपने व्यक्तित्व को और अधिक बेहतर बनाने का प्रयास भी करें, विद्यार्थी और युवा वर्ग मौज मस्ती में अपना नुकसान ही करेंगे, इसलिए सचेत रहें, बैंक अत्वा निवेश संबंधी कारियों में कुछ गल्तियां होने से मन में जुझला हट रहेगी, बेहतर होगा कि इनसे संबंधित कोई भी निर्णय लेने से पहले अनुभवी व्यक्ति का मार्क दर्शन अवश्य लें, व्यवसाई के गतिविधियां बेहतर होंगी, इंपोर्ट-ेक्सपोर्ट संबंधी व्यवस समय से कार्यक्षेत्र में किये गए बदलाव के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, इसलिए पूरी मेहनत और एकागरता से अपने काम पर ध्यान दें, व्यवसाई संबंधी किसी भी तरह का लेन देन करते समय बहुत अधिक सावधानी बरतने की जरूरत है, व्यवसाई गतिव होने की आशंका बन रही है, अपने कारियों पर ही ध्यान दें, कुछ विरोधी लोग आपके लिए मुश्किलें पैदा करेंगे, इसलिए अपनी योजना किसी के समक्ष सार्वजनिक न करें, व्यवसाई संबंधी किसी नए काम को शुरू करने का उचित समय है, अच्छा म मन में कोई प्रशन उठता है, इस वीडियो से संबंधित आप कमेंट करें, हम आपके प्रशनों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे, और आपको जो भी सर्वश्रेष्ट जानकारी होगी, वह देने का प्रयास करेंगे, आपका जीवन सुन्दर हो, स्वर्ग के समा फूलों के समान आपका जीवन में के बस यही हमारी कामना है, इसी कामना के साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं, कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जैमाम काली लिखें, माता आपका उद्धार करेंगी, कल्यान करेंगे, आपका जीवन सुन्दर और सरल होगा और यदि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई है, तो फिर वीडियो को लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबाना बिलकुल ना भूलें, मिलते हैं अगले जानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जैमात जादी.